नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त महाराष्ट्र में राजनीतिक हलचल काफी ज्यादा मची हुई है। एक के बाद एक बड़े नेताओं पर जो केंद्र की एजेंसी है, चाहे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो या फिर आप देख सकते हैं सीबीआई हो या फिर ईडी, काफी ज्यादा सक्रिय नजर आ रही है। और महाराष्ट्र में एक के बाद एक बड़े मंत्री और नेता जो है इस वक्त केंद्रीय एजेंसियों की रडार पर नजर आ रहे हैं। अभी हाल ही फिलहाल में यशवंत जाधव की भी इकतालीस प्रॉपर्टी जो है आज जब्त कर ली गई है और साथ ही साथ जो है अभी संजय राउत के परिवार और संबंधियों पर भी कार्रवाई देखने के लिए मिली। ईडी द्वारा बड़ा एक्शन था, यशवंत जाधव पर आयकर द्वारा बड़ा एक्शन था। तो ये बड़ा एक्शन जो है लगातार जारी है और लगातार एक के बाद एक एक्शन देखने के लिए मिल रहे हैं केंद्रीय एजेंसियों द्वारा महाराष्ट्र में। और ऐसे में महाराष्ट्र की सियासत में उथल-पुथल जारी है और इस दौरान लगातार महाराष्ट्र के महाविकास अघाड़ी की सरकार के जितने भी नेता, मंत्री, सांसद या कार्यकर्ता हैं, वहीं विपक्ष में भारतीय जनता पार्टी के जो भी नेता, मंत्री और सांसद हैं, उनके बीच भी जुबानी जंग लगातार जारी है। और इस जुबानी जंग में कई बार ऐसे बयान दिए जाते हैं जो बयान मुद्दा बन जाता है और जिस पर विवाद खड़ा हो जाता है। और एक बार फिर इसी तरीके का विवादित बयान Shiv सेना के नेता संजय राउत ने दिया था। उन्होंने पहले भी कहा है कि केंद्र एजेंसी जो है वो केंद्र सरकार के साथ गठबंधन में है और केंद्र सरकार उसका दुरुपयोग कर रही है। इसे लेकर तो उन्होंने पत्र भी साझा किया था। और एक बार फिर से शिवसेना के नेता संजय राउत ने भारतीय जनता पार्टी पर गंभीर आरोप लगाते हुए ये कहा है कि भारतीय जनता पार्टी पर Mumbai को केंद्र शासित बनाने की तैयारी में है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने। उन्होंने ये आरोप लगाते हुए कहा कि Mumbai को केंद्र शासित बनाने के लिए भाजपा की तरफ से साजिश रची जा रही है और उन्होंने दावा किया कि गृह मंत्रालय को इस आशय संबंधित एक प्रस्तुति दी गई है। उन्होंने कहा कि उनके पास इसे साबित करने के लिए सबूत है। राउत ने आरोप लगाया कि भाजपा के पूर्व सांसद Kirit Somaiya और पार्टी नेता, बिल्डर, व्यापारियों का एक समूह इस साजिश का हिस्सा है। राउत ने कहा कि Mumbai को केंद्र शासित प्रदेश बनाने के बारे में एक प्रस्तुत एक समूह द्वारा केंद्रीय गृह मंत्रालय की दी गई है। बैठक में हुई है और इस उद्देश्य के लिए धन एकत्रित किया जा रहा है। दो महीनों से चल रहा है और मैं यह पूरी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ, मैं जो कह रहा हूं उसे साबित करने के लिए मेरे पास सबूत है। मुख्यमंत्री uddhav thackeray भी इस, इस घटनाक्रम से वाकिफ है। शिवसेना सांसद ने दावा किया कि अगले कुछ महीनों में सोमैया के नेतृत्व वाले समूह ये कहते हुए अदालत जाने की संभावना है कि महाराष्ट्र की राजधानी Mumbai में मेरे मराठी लोगों का प्रतिशत बहुत कम हो गया है और इसीलिए शहर को केंद्र सरकार के शासन के तहत एक केंद्र शासित प्रदेश बनाना चाहिए।
राउत ने कहा कि सोमैया ने पहले स्कूलों में मराठी को अनिवार्य भाषा बनाने को राज्य सरकार के फैसले को चुनौती दी थी और अब इस तरीके से ये जो बयानबाजी है ये देखने के लिए मिल रहे मिलेगा। तो साफ तौर पर Shiv sena के नेता संजय राउत ने Mumbai को लेकर बड़ा दावा कर दिया है और इसके साथ ही उन्होंने भाजपा पर आरोप लगाया है कि Mumbai को केंद्र शासित प्रदेश बनाने की साजिश जो है वो BJP की तरफ से रची जा रही है। Mumbai को केंद्र शासित राज्य बनाने के प्रयासों को अपने पास सबूत होने का भी संजय राउत ने दावा किया है, लेकिन उस सबूत को वो पेश नहीं कर पाए। राउत ने कहा कि इस आशय का एक प्रेजेंटेशन भी केंद्रीय गृह मंत्रालय को प्रस्तुत किया गया है और Mumbai के पत्रकारों में चर्चा में राउत ने आरोप लगाया कि भाजपा के पूर्व सांसद Kirit Somaiya और पार्टी के नेताओं बिल्डर का एक समूह एक साजिश का हिस्सा था और Mumbai को केंद्र शासित प्रदेश बनाने के बारे में एक प्रस्तुति एमएचए को दे दी गई है और बैठक भी हुई है। इस उद्देश्य के लिए धन एकत्रित किया जा रहा है। ये सब पिछले दो महीनों से चल रहा है और जो ये काम कह रहा है उसे साबित करने के लिए मेरे पास सबूत है, लेकिन सबूत उन्होंने दिखाए नहीं, सिर्फ बयानबाजी की। उन्होंने कहा कि uddhav thackeray को भी इसके बारे में सब कुछ पता है। राउत ने यह भी दावा किया है कि अगले दो महीने अगले कुछ महीनों में Kirit Somaiya के नेतृत्व वाली समूह यह करते हुए कोर्ट जा सकती है। महाराष्ट्र की राजधानी Mumbai के मराठी लोगों का प्रतिशत बहुत कम हो गया है और इसीलिए महानगर को केंद्र शासित प्रदेश बनाना चाहिए। राउत ने कहा कि सोमैया इसके पूर्व मराठी को स्कूल के अनिवार्य भाषा बनाने को लेकर राज्य सरकार के द्वारा जो निर्णय था उसे चुनौती दी थी। बता दें कि दशकों तक दोस्त रहे Shiv sena और भाजपा के बीच इन दिनों जबरदस्त घमासान जारी है। राउत और सोमैया के बीच जुबानी जंग अदालत तक पहुंच गई है। इससे पहले Kirit Somaiya ने कोविड सेंटर घोटाला का जो मामला है वो उजागर किया था। उसके बाद उन्होंने एक और मामला जो है उजागर किया था। Kirit Somaiya लगातार maha vikas aghadi की सरकार के कई से राज, कई सारे जो राज है उसे खोलते नजर आते हैं, कई सारे बात जो तथ्यों के सामने रखते हुए नजर आते हैं, कई सारे घोटालों को उजागर करते नजर आते हैं। और यही कारण है कि Kirit Somaiya के ऊपर भी महाराष्ट्र की maha vikas aghadi की सरकार के कई सारे नेता काफी ज्यादा नाराज और रूखा रुख अपनाते नजर आते हैं। राउत ने सोमैया पर आईएनएस विक्रांत को बचाने के लिए चंदा जुटाने और उसमें धांधली करने का भी आरोप लगाया है। इस मामले में एक पूर्व सैनिक कर्मी ने Mumbai के चामे थाना में सोमैया के खिलाफ धोखाधड़ी का केस भी दर्ज कराया था। तो साफ तौर पर महाराष्ट्र में इस वक्त जुबानी जंग जारी है और इसमें संजय राउत लगातार एक के बाद एक बयानबाजी कर रहे हैं और इस दौरान संजय राउत को बचाने के लिए ये बात किसी से नहीं छुपी है कि किस तरीके से एनसीपी के प्रमुख sharad pawar ने पीएम Modi से मुलाकात की थी और संजय राउत ने भी कई बार बयान दिया था और ये कहा था कि वो तो sharad pawar के आदमी है। और ऐसे में कहीं ना कहीं जो ये मामला है काफी ज्यादा गर्मा रहा है, राजनीति काफी ज्यादा इस मामले पे हो रही है। सिर्फ यही नहीं, आपको बता दें कि Shiv sena के सांसद संजय राउत अपनी बयानबाजी की वजह से तो मुश्किलों में पड़ेंगे ही, साथ ही साथ उनकी मुश्किलें दूसरी तरफ से भी बढ़ गई है। Mumbai पुलिस ने Rashmi Shukla phone tapping case के मामले में संजय राउत को समन जारी कर दिया है और संजय राउत को अब पुलिस के सामने पेश होना होगा। कोलाबा पुलिस स्टेशन की तरफ से संजय राउत को समन जारी किया है, यानी संजय राउत की मुश्किलें लगातार बढ़ती नजर आ रही है। पहले बयानबाजी और अब उन्हें जो है रक्ष रश्मि शुक्ला फोन टैपिंग मामले में समन जारी कर दिया है। बता दें कि एनसीपी के नेता एकनाथ खड़गे ने रश्मि शुक्ला फोन टैपिंग केस में अपना बयान दर्ज करवाया था। हालांकि अभी यह पता चल पाया कि संजय राउत को पुलिस की तरफ से समन कब दिया गया है, संजय राउत को कब पुलिस स्टेशन में पेश होना होगा, इस तारीख का खुलासा अभी तक नहीं हुआ है। समन लेने मिलने के बाद संजय राउत को कोलाबा पुलिस स्टेशन में पेश होना ही होगा। जान लेके पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी की शिकायत पर आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला के खिलाफ मार्च में कोलाबा पुलिस स्टेशन में इंडियन टेलीग्राफ एक्ट और भारतीय दंड संहिता की संबंधित धाराओं के तहत एफआईआर दर्ज की गई थी। शिकायत के आरोप लगाया गया था रश्मि शुक्ला ने पूर्व BJP नेता एकनाथ खड़गे और शिवसेना सांसद संजय राउत के नंबरों को निगरानी सूची में डाला था। पुलिस ने कहा कि कथित अवैध फोन टैपिंग तब हुई जब रश्मि शुक्ला राज्य खुफिया विभाग की प्रमुख थी। शिकायत के अनुसार खड़गे का फोन 2019 में कथित तौर पर दो बार टैप किया गया था जब वो BJP में थे। वो अक्टूबर 2020 में एनसीपी में शामिल हो गए थे। वहीं अधिकारी ने कहा कि खड़गे के अलावा शिवसेना नेता संजय राउत का फोन भी महाविकास अघाड़ी सरकार के गठन के दौरान नवंबर में टैप किया गया था। उन्होंने बताया कि जो है एसपी की तरफ से दर्ज कराई गई शिकायत में आधार पर रश्मि शुक्ला के खिलाफ केस दर्ज किया गया था और अब इस पूरे मामले में इन्हें यानी संजय राउत को समन जारी किया गया है और बुलावा भेजा गया है। वहीं हाल ही फिलहाल में जिस तरीके से संजय राउत के ऊपर कार्रवाई देखने के लिए मिल रही है, उसे लेकर sharad pawar ने प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी मुलाकात की थी और उन्होंने इस दौरान ये भी कहा था कि संजय राउत की जो संपत्ति है उसे जब्त करना किसी भी तरीके से सही नहीं है। संजय राउत को लेकर उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi से चर्चा की थी। एक तरफ जहां पर एसटी कर्मचारी इतने ज्यादा परेशान हो चुके हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अगर sharad pawar को किसी चीज की पड़ी है तो वो संजय राउत की पड़ी है। और संजय राउत ने भी हाल ही फिलहाल में कहा था, मैं तो पवार का आदमी हूँ, भले वो शिवसेना के नेता है, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर यह बात कही कि मैं तो sharad pawar का आदमी हूँ। और इसी बात के बाद सब देख सकते हैं कि लगातार सियासत काफी ज्यादा गर्म नजर आ रही है। सियासी घमासान लगातार इस पूरे मामले को लेकर जारी है और महाराष्ट्र में राजनीतिक उथल-पुथल भी लगातार बनी हुई है। एक के बाद एक बड़े नेता, मंत्री और सांसदों के नाम बड़े घोटाले में निकलकर सामने आ रहे हैं। केंद्रीय एजेंसियां, केंद्र की जो जांच एजेंसी है वो भी काफी सक्रिय नजर आ रही है और इन सभी लोगों पर जिनके नाम निकलकर सामने आ रहे हैं उन पर अपना शिकंजा कसती नजर आ रही है। आज यशवंत जाधव पर बड़ी कार्रवाई आयकर विभाग द्वारा देखने के लिए मिली। हाल ही फिलहाल में ईडी द्वारा संजय राउत पर बड़ी कार्रवाई देखने के लिए मिली थी। सीबीआई भी कई सारे मामलों की जांच कर रही है। कई सारे बड़े नेता जो है इस वक्त जेल के सलाखों के पीछे है। सिटिंग गृह मंत्री अनिल देशमुख, Nawab Malik और इसके बाद अब लग रहा है संजय राउत का भी नंबर आने वाला है। और ऐसा हम नहीं, ऐसे Kirit Somaiya और मोहित काम्बोज कहते नजर आते हैं। तो साफ तौर पर महाराष्ट्र में इस वक्त जितने बड़े नेता हैं, जितने बड़े जो पद पे विराजमान है, BMC का कोई अध्यक्ष है, कोई नेता है, कोई, कोई डिपार्टमेंट संभाला हुआ है, कोई प्रमुख है, सेटिंग गृह मंत्री था। तो इस तरीके से बड़े बड़े पोस्ट पर बैठे हुए जो भी नेता मंत्री है, उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग करके जो है धन अधिकृत किया और इसके बाद अब उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही है क्योंकि केंद्र की जांच एजेंसियां सक्रिय होते हुए एक के बाद एक कार्रवाई करती नजर आ रही है। तो ऐसे में आपको हमने ये पूरा ही मामला बड़े ही विस्तार से बताया कि किस तरीके से संजय राउत द्वारा केंद्र सरकार पर निशाना साधा गया है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से केंद्र सरकार Mumbai को केंद्र शासित प्रदेश बनाने की फिराक में है और ये गंभीर आरोप उन्होंने लगाया है। और ऐसे में इस पूरे मामले को आपने विस्तार से जान लिया है, तो इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।